Hello guys, welcome to my TaleCrafters channel. आज की जो मूवी है वो है Kung Fu Panda 3। इस मूवी में हमें बहुत सारा मैजिक, पावर और एक मस्त सी स्टोरी देखने को मिलेगी। इसमें पैंडा को मिलेगी एक न्यू पावर और एक न्यू फैमिली। आई होप ये मूवी आपको पसंद आए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए मूवी को स्टार्ट करते हैं। तो मूवी की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है द ग्रेट मास्टर उगवी को, जो कि अब मर चुके हैं और सोल की दुनिया यानी कि रूह की दुनिया में ही रहते थे और वहाँ हमें उनकी फाइटिंग दिखाई जाती है हमारे सुपर मोस्ट विलेन काई से, जो कि बहुत ही ज़्यादा पुराना विलेन होता है। उसको मास्टर सीफू ने 500 साल पहले कैद कर दिया था क्योंकि वो अपनी पावर्स का गलत इस्तेमाल करके दूसरों की पावर्स को अपना बनाना चाहता था। इसी की वजह से मास्टर उगवी उसे रोक रहे थे। इसी की वजह से मास्टर को उसको कैद करना पड़ा रूह की दुनिया में, क्योंकि काई अब बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो चुका है। इसीलिए वो मास्टर से लड़ने के लिए आ जाता है और अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए मास्टर उगवी को भी कैद कर लेता है और उनको अपनी पावर्स के बल पे एक बड़े से लॉकेट में कन्वर्ट करके अपने गले में पहन लेता है। नेक्स्ट सीन में हमें हमारे हीरो पैंडा को दिखाया जाता है, जो कि अपनी टीम के साथ अपने स्कूल पहुंचता है, जहां पे मास्टर सीफू उसका वेट कर रहे होते हैं। सीफू उसे बताते हैं कि अब वो किसी को भी कुंफू नहीं सिखाएंगे क्योंकि वो जा रहे हैं ऊर्जा को अपने कंट्रोल में करने के लिए। यह देखकर पांडा बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है, लेकिन वो कहता है अगर आप हमें नहीं सिखाएंगे तो कौन सिखाएगा। तो वो कहता है कि ये जिम्मेदारी मैं तुम्हें देता हूँ क्योंकि तुम हो the great master kung fu master. Panda बहुत अच्छा फाइटर तो था, लेकिन वो किसी को सिखा नहीं सकता है। फिर वो कोशिश करता है अपने दोस्तों को सिखाने की, लेकिन जैसे ही वो अपने दोस्तों को सिखाने लगता है उसके दोस्त गलत ट्रिक से वहाँ पे गलत गलत चीज़ों में फंस जाते हैं। अब वहाँ पे मोस्ट विलन की एंट्री हो चुकी थी काय की, और वो अपने सभी लोगों को उसको पांडा को ढूंढने में लगा देता है क्योंकि मास्टर उगवी ने उसे बताया था कि मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, तुम्हें मारेगा the great grand master kung fu master panda. इसलिए काय पांडा को ढूंढने में निकल जाता है। दूसरी तरफ एक दूसरे पांडा की एंट्री होती है, जो कि और कोई नहीं हमारे हीरो पांडा के फादर होते हैं, जो कि उसे बहुत टाइम बाद मिले होते हैं। पांडा अपने डैड को लेकर के अपने कुंफू हॉस्टल आ जाता है और दोनों लोग वहाँ पे अलग अलग चीज़ें उठाकर मस्ती करने लगते हैं क्योंकि उनके डैड को वहाँ के किसी भी रूल के बारे में बिल्कुल पता नहीं होता है। तभी वहाँ पे मास्टर सीफू अपने तो सभी लोगों के साथ वहाँ पे आ जाते हैं। को ऐसा करते हुए देख सभी चौंक जाते हैं। पैंडा उन्हें अपने फादर से मिलाता है। तभी मास्टर सीफू बताते हैं कि एक विलन की एंट्री हो चुकी है जिसका नाम काय है और हमें उससे लड़ने जाना है। दूसरी तरफ काय भी अपनी सभी शक्तियों को भेज करके पांडा को पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन वो पकड़ नहीं पाता है।
अपनी शक्तियों के बल पे उन्हें बताता है कि मैं काय हूँ और मैं पांडा को मारने के लिए आया हूँ। लेकिन जो हमारा हीरो होता है पांडा, उसे तो बिल्कुल पता ही नहीं होता है कि काय कौन है और उसे क्यों ही मारना चाहता है। सब बताने के बाद काय अपनी शक्तियों को अपने पास वापस बुला पाता है, जिसके बाद मास्टर सीफू लाइब्रेरी में जाकर के काय के बारे में इंफॉर्मेशन निकालने लगते हैं और सभी लोगों को पता चलता है दरअसल उगवी और काय बहुत साल पहले बहुत ही अच्छे दोस्त हुआ करते थे और दोनों मिलकर अलग अलग फाइट्स में लड़ाइयाँ करते थे। एक बार मास्टर उगवी को बहुत ही ज़्यादा चोट लग जाती है तो काय उन्हें लेकर के एक ऐसे शहर पहुंच जाता है जहाँ पे पांडा रहा करते थे। पांडा अपनी एनर्जी की शक्ति से उगवी को ठीक कर देते हैं, लेकिन काय को जब इसके बारे में पता चलता है तो वो भी उस पावर को लेना चाहता है, लेकिन पांडा उसे वो पावर देने के लिए मना कर देते हैं, जिसके बाद काय को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो सभी के ऊपर हमला कर देता है। लेकिन मास्टर उगवी उसे अपनी ऊर्जा की शक्ति से कैद कर देते हैं रूह की दुनिया में और अब काय वापस आ जाता है अपने इन सब कर्मों का बदला लेने के लिए, वो भी मास्टर से। तो अब हमको नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि सभी को स्टोरी पता चल चुकी होती है और सभी उससे लड़ने के लिए सभी लोग एक दूसरे के बारे में पूछने लगते हैं। तब वो कहते हैं कि हमारे एक गांव है जहाँ पे सभी पैंडा रहते हैं और पैंडा के फादर उसको अपने गांव ले जाना चाहते हैं। और नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि पैंडा उसको लेकर के अपने गाँव की तरफ निकल जाते हैं, जहाँ पे उसके दूसरे डैड भी उसके साथ आ जाते हैं। साथ पांडा पहले रहा करता था, अब पैंडा पैंडा की दुनिया में आ जाता है जहाँ पे उसी के जैसे दिखने वाले बहुत सारे पैंडा होते हैं और वो उनके साथ मौज मस्ती करने में बिल्कुल खो ही जाता है कि अपना पूरा उद्देश्य भूल जाता है। तरफ काय जो कि अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके सभी को लॉकेट लॉकेट में बदलता जा रहा होता है और वो अब पांडा के दोस्तों को भी पकड़ लेता है। और दूसरी तरफ मास्टर सीफू के ऊपर भी हमला हो जाता है और उनकी सभी टीम के ऊपर काय हमला कर देता है, जिसकी वजह से उसकी सभी टीम मेंबर काय से लड़ने के चक्कर में अपनी सभी शक्तियों को खो करके काय के गुलाम बन जाते हैं। यानी कि काय उनको अपनी शक्तियों से लॉकेट में कन्वर्ट करके अपने पास रख लेता है और सभी के ऊपर हमला कर देता है। मास्टर सीफू भी अब काय के पास ही रहते हैं क्योंकि उन्होंने उसको भी लॉकेट में बदल दिया होता है। लेकिन टाइग्रेस वहाँ से बच करके पांडा के पास आ जाती है, उसे सब कुछ बता देती है। पांडा को जब इसे पता चलता है तो सभी से कहता है कि हाँ काय आने वाला है और पांडा के फादर ये सब सुन करके घबरा जाते हैं और सभी से कहते हैं कि यहाँ से चलो, हमें ये जगह जल्द से जल्द खाली करनी है। लेकिन पांडा उन्हें कहता है आपके पास तो ऊर्जा की शक्ति है, आप क्यों डर रहे हैं? लेकिन उसके उसके फादर कहते हैं कि नहीं, हमारे पास ऐसी कोई भी शक्ति नहीं है जिससे मैं तुम्हें ये सब बता सकूँ। काय के आने से पहले सभी लोग अपने गाँव को खाली करके वहाँ से जाना चाहते हैं, लेकिन पैंडा वहीं पर रुक जाता है और काय से लड़ने के लिए वहाँ पे प्रैक्टिस करने लगता है अपनी दोस्त टाइग्रेस के साथ मिल करके। लेकिन टाइग्रेस उसे समझाती है कि इन सब चीज़ों से काम नहीं बनने वाला है क्योंकि काय के पास जो शक्तियाँ हैं उसके आगे कुंगफू कुछ भी नहीं कर सकता है, वो सबको अपने कैद में कर लेगा। लेकिन हमारा हीरो पैंडा बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस में होता है। तभी वहाँ पे उसके फादर अपने सभी दोस्तों के साथ वहाँ पे आ जाते हैं और कहते हैं अगर मेरा बेटा यहाँ पे रहकर उससे लड़ सकता है तो हम सब भी लड़ाई सीख सकते हैं।
वो अपने बेटे से कहते हैं, हम तुम्हारा कुंफू सीखना चाहते हैं और हम सब साथ में मिलकर के उस काय के बच्चे को हरा देंगे। ये सब सुन करके पांडा बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड और खुश हो जाता है और वो सभी को सभी के हिसाब से कुंफू सिखाने लगता है। वहाँ के छोटे छोटे बच्चों से लेकर के बड़े बड़े लोग, यहाँ तक कि बूढ़े पांडा भी कुंफू को सीखने में उत्साहित होने लगते हैं। ज़बरदस्त तैयारी करवाता है कि सभी लोग कुंफू सीख जाते हैं। दूसरी तरफ काय भी वहाँ का पता ढूंढ करके और वापस आ जाता है और उसके ऊपर हमला कर देता है। लेकिन हमारा हीरो पैंडा भी रेडी होता है। वो अपने पूरे पैंडा के साथ टीम में मिल करके उन सभी को हराने लगता है और सभी के बीच में फाइटिंग शुरू हो जाती है। फाइटिंग के बीच में ही पैंडा को पता चलता है कि वो काई को नहीं मार सकता, क्योंकि काई तो खुद ही सोल की दुनिया से आया हुआ होता है और वह ना जीवित होता है ना मृत होता है। इसीलिए अब पांडा को उसी की दुनिया में जा करके उसे हराना पड़ेगा। अब अपनी स्पेशल शक्ति का इस्तेमाल करके काई के साथ ही काई की दुनिया में चला जाता है, वो भी जिंदा, और वहाँ पे वो जा करके अपनी एक नई ही पावर को पाता है, जहाँ पे वो देखता है कि वो अपने आप को पूरा का पूरा ड्रैगन मास्टर में कन्वर्ट कर लेता है और काई उससे फाइटिंग करने लगता है, क्योंकि वो उसकी शक्तियों को छीन करके अपना बनाना चाहता है, जिसकी वजह से वो पैंडा से लड़ने लगता है। लेकिन पैंडा के पास तो एक अद्भुत पावर आ चुकी होती है जो कि ऊर्जा और ड्रैगन की थी, जिससे काई से लड़ने में उसे बहुत ही ज़्यादा आसानी होती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि काई पैंडा को बांध लेता है, लेकिन उसके फादर और सभी लोग मिल करके अपनी शक्ति से उसको बचाने की कोशिश करते हैं और वो लोग ऊर्जा की शक्ति को जनरेट कर लेते हैं, जो कि पैंडा को रूह की दुनिया में काफ़ी मदद करती है और वो काई से लड़ने में सक्षम हो जाता है। ये सब देखकर काई एकदम हैरान हो जाता है, क्योंकि पैंडा के पास बहुत ही अद्भुत तरीके की शक्ति आ जाती है और वो भी बिल्कुल ड्रैगन की शक्ति, और जिसमें वो Kung Fu Panda उस काई के साथ लड़ने लगता है और उसे हराने की कोशिश करने लगता है और उन दोनों के बीच में बहुत ही भयंकर लड़ाई होती है, जिसमें काई अपनी सारी पावर का इस्तेमाल करता है, लेकिन फिर भी पैंडा को नहीं हरा पाता है। और अब पैंडा अपनी लास्ट चाल चलता है और काई को अपने अंदर समा लेता है और पूरी तरीके से उसकी पावर्स को ख़त्म कर देता है, जहाँ पर काई बिल्कुल तरीके से नष्ट हो जाता है और सभी की पावर सबके अंदर वापस आ जाती है। यानी कि जिस जिसको उसने अपने पावर्स में कन्वर्ट कर लिया था वो सभी लोग रूह की दुनिया से बाहर आने लगते हैं और सभी लोग अपने अपने असली रूप में आने लगते हैं। अब हम बाहर देखते हैं कि सभी लोग हैरान हो जाते हैं क्योंकि सभी लोग रूह की दुनिया से वापस आ जाते हैं, लेकिन पैंडा अभी भी रूह की दुनिया में होता है। लेकिन पैंडा की मुलाकात तो मास्टर उगवी से होती है, जो कि उसे बता रहे होते हैं कि तुम तो बहुत स्मार्ट लग रहे हो, और वो उसे तोहफे के रूप में अपनी छड़ी को देते हैं। पांडा मास्टर उगवी और ग्रेट ग्रैंड मास्टर से मिलकर के बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और वो कहता है आप तो बहुत चमक रहे हैं, तो साथ ही साथ वो भी उसकी तारीफ़ करते हैं और अपनी छड़ी को उसे दे देते हैं। पैंडा अपनी पूरी शक्ति से अपनी दुनिया में वापस आ जाता है और सभी से गले मिल जाता है और सभी लोग पैंडा को देखकर खुश हो जाते हैं और मास्टर सीफू भी पैंडा की तारीफ़ करते हैं और उसे कहते हैं तुम्हें छड़ी किसने दी, तो मास्टर युगवी से वो बताता है कि ये मास्टर उगवी ने मुझे स्वयं ही दी है। पैंडा के पास मास्टर सीफू से भी ज़्यादा एक बड़ी शक्ति थी, वो है ऊर्जा की शक्ति। तो मास्टर सीफू से वो शक्ति सिखाने के लिए कहते हैं। अब वो सभी को कुंग फू और वो शक्ति सिखाने में लग जाता है और इसी तरह हमारी ये मूवी एंडिंग की तरफ बढ़ती है और देखते ही देखते सभी लोग वहाँ पे कुंग फू सीखने लगते हैं और इसी चक्कर में हमारी इस मूवी की बहुत ही अच्छी तरीके से हैप्पी एंडिंग हो जाती है। तो मूवी आपको कैसी लगी कमेंट करना।